नमस्कार दोस्तों स्वागर है आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर एक एरोर देख सकते हैं वाथसेप का तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाए दे रहा होगा कि डाउनलोड फैल बता रहा है तो यहाँ पर दोस्तों आपको बता रहा है दाउनलोड फैल तो दोस्तों यह जो एरोर है यह जो एरोर है मुझे तावर है जब यहाँ पर दोस्तों पीडियेप फाइल को डाउनलोड करने की कोशिश कर रहा था तो मैं आपको यहाँ पर आज बताऊंगा कि यह जो error है कि इस वज़े से हो रहा है और आप जो है दोस्तो उस PDF फाइल को क्यों यहाँ पर डाउनलोड नहीं कर पा रहा है यार फिर जो भी यहाँ पर आप डाउनलोड करने की कोशिश कर रहा है यहाँ पर आपको बता रहा है डाउनलोड फैल तो इसको आप कैसे करके recover कर सकते है या फिर यहाँ पर क्या हुआ है जिसके वज़े से मुझे यह error आ रहा है तो इसके लिए दोस्तो कुछ backup का process है या नहीं है आपको जानना है तो वीडियो को यहाँ पर पूरा जरूर देखे ठीक है मैं आपको explanation करके यहाँ पर बता हूँगा कि इसको कैसे कैसे करके fix करना होगा या फिर कैसे करके आप इसको वापस पास सकते हैं तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को subscribe नहीं किया है चैनल को subscribe करके bell icon को click करें यह यह आप online से पैसा कमाना चाते तो इसके लिए वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा और किसी भी problem के regarding पर आप हमें twitter पर follow करके message कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो यहाँ पर शुरू करते हैं और देखते हैं इसका solution हमें करना केसे हैं तो दोस्तो सबसे पहली बात यहाँ पर आपको यह बता रहा है कि यह जो media file है वो यहाँ पर missing हो गया है जो भी आप download करने के कोशिश कर रहा है वो आपके device से missing है तभी आपको यह issue यह problem आ रहा है तो आपको दोस्तो यहाँ पर यह भी बता रहा है please ask करके यहाँ पर number भी आपको दिया हुआ है तो number में ने hide कर दिया है तो दोस्तो यहाँ पर आपको उस number पर पुछने के लिए भी बताया जा रहा है तो दोस्तो यहाँ पर एक option है इसको यहाँ पर backup करने के लिए तो दोस्तो वो कौन सा option है वो है दोस्तो आपका backup process यहीं आपने WhatsApp पर backup बगरा लगाया हुआ है तो आप backup कर सकते जो data है उसको clear करके टीक है WhatsApp का data clear करना नहीं आते तो आपको setting पर जाके यहाँ पर करना होगा ठीक है एप अप्लिकेशन पर्मिशन उसके बाद एप मेनेजर पर आपको मिल जाएगा ठीक है WhatsApp को data clear करने का option तो यहाँ पर दूस्तो एप मेनेजर या फिर मेनेजर इंस्तॉल करके option मिल जाएगा यहाँ पर जाके दोस्तों आप नीचे में जाके देखिए WhatsApp पर आपको clear data का option internal storage पर दिखाए देगा ठीक है यहाँ से आप clear data कर सकते हैं यदि आपने WhatsApp पर backup दिया हुआ है तब ही आप clear data करके उसको backup करिए तो ही दोस्तों आपको वह दुबारा से मिलेग ठीक है यही आपने कुछ backup वगरा setting नहीं किया है कुछ backup का process आप करते नहीं है तो वह file missing हो चुका है permanently आपको क्या करना होगा आपको जिसने भी वह file जो है भेजा है उसको दुबारा से पुछना होगा ठीक है उसको दुबारा से आपको बताना होगा कि वह file मुझे दुबा पर जो है उस admin को आप पूछ लीजिए तो ही दोस्तों आपका जो problem ही वह fix होगा ठीक है यहाँ पर जो last option था मैंने आपको वही बताया है ठीक है यह वादसे पर backup है तो आप उसको recover कर सकते हैं वादसे पर backup नहीं है तो उसको आप कभी recover कर नहीं पाऊगे आपको दुबारा पर आते हैं तो आपको करना किया होगा तो आज के लिए दोस्तों बस इतने उमीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा thanks for watching